हेलो हाय फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी सॉल्व में। तो फ्रेंड्स आज जो था hp jbt का exam था, ठीक है, उसका जो answer key है मैं पूरा पेपर जो इसका जो सॉल्व करके जो इसका answer key लाया हूँ। आप जो अपने मार्क्स जो है चेक कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर जो है नया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो है हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो फ्रेंड्स आप जो है अपने जो हिंदी के मार्क्स हैं वो पहले उनको जो है वो उनके जो answer key हैं वो मैं आपके सामने भी जो है प्रेजेंट करने जा रहा हूँ, ठीक है। फ्रेंड्स वीडियो को जो है लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दीजिएगा जिसका जो exam था आज, ठीक है। तो र का उच्चारण स्थान है, ठीक है, तो इसका जो आंसर था पहले क्वेश्चन का वो ऑप्शन नंबर सी था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है ए का उच्चारण स्थान है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का ये था ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं जो आपको आंसर बता रहा हूँ बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न शब्दों में से द्वित्व व्यंजन है, तो इसमें जो है जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से महाप्राण है, ठीक है, एक अल्पप्राण होते हैं एक महाप्राण होते हैं, ठीक है, तो ये महाप्राण है, तो महा इसका जो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर ए फ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बहुत छोटा मकान मुझे नहीं चाहिए में बहुत घोतक है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर फाइव है इसका आंसर जो मैं आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बता दूंगा, ठीक है, बाद में। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ग्राह्य का विलोम शब्द है, ठीक है, तो उसका जो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी त्याज्य, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोज का पर्यायवाची है, जो मनोज का पर्यायवाची है ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा रतिपति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, घन का अर्थ नहीं है, जो क्वेश्चन नंबर एट है उसका जो है दो ऑप्शन में मेरे को थोड़ा लग रहा है, ऑप्शन नंबर ए हथौड़ा और सी भांग, ठीक है। घन का मतलब होता है बादल, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी और सी डी थोड़े मिल रहे हैं बट ए और सी जो है अलग अलग रहे हैं, तो इनमें थोड़ा डाउट हो सकता है, क्वेश्चन थोड़ा गलत भी हो सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, झगड़ालू शब्द में जो है प्रत्यय है, ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आलू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जगन्नाथ का जो है संधि विच्छेद है, जगन्नाथ का जो संधि विच्छेद है वो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है उज्ज्वल का संधि विच्छेद है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उत जमा ज्वल। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द कौन सा है, तो मैं आपको बता दूं जो ऑप्शन नंबर बी है वो राइट आंसर है चिन्ह, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न शब्दों में शुद्ध शब्द है कौन सा है, तो वह कृपया, ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर है थर्टीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा का पर्यायवाची नहीं है, तो गंगा का जो पर्यायवाची नहीं है वो है ऑप्शन नंबर सी करवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, चारपाई शब्द है, चारपाई शब्द कौन सा शब्द है, वो है योगरूढ़, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाथ शब्द है, हाथ कौन सा शब्द है, तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तद्भव शब्द है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दरवाजे पर कोई आया है में विशेषण है, इस क्वेश्चन का भी मेरे को डाउट है, तो मैं इसका जो आंसर है वो कमेंट सेक्शन में आपको बता दूंगा, ठीक है। खिवैया शब्द के प्रत्यय हैं, तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का भी जो है ए और बी में थोड़ा, ठीक है, ए और बी इसमें थोड़ा ये हो सकता है, ठीक है। तो अगर किसी का सी और डी वो तो गलत ही है, बट ए और बी अगर लगाया तो हो सकता है इसका आंसर सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और ट्वेंटी वन का जो है मैं आपको कमेंट सेक्शन में बताऊंगा, ठीक है। गजानन में समास है, गजानन में कौन सा समास है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू आप जो है इसका, इसका जो आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बहुव्रीहि। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अव्ययीभाव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पिलवाना में क्रिया है तो वो है प्रेरणार्थक, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही था। पच्चीस मुद्रा का अर्थ नहीं है, तो मुद्रा का अर्थ नहीं है, यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी राय। नेक्स्ट चलते हैं हम। तो फ्रेंड्स अब हमारे पास जो है इंग्लिश सेक्शन जो है चल पड़ा है, ठीक है। लिखा है the synonym of essential is, ठीक है, दो जो सैनोनम हो जाएगा एसेंशियल का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का, ठीक है, उसमें बी और सी में जो है ये दोनों जो है हो सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सॉरी ट्वेंटी सिक्स में भी थोड़ा डाउट है, इसको मैं कमेंट सेक्शन में आपको बताऊंगा, ठीक है। इसका एनिग्मा भी हो सकता है और नेसेसरी भी, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty seven, fill in the blanks with correct, my grandfather walks very fast, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर है, इसको भी आप जो है अपना मार्क्स करेक्ट कर सकते हैं अगर आपका सही है। Choose the correct word order, तो इसका जो ऑप्शन नंबर बी है why did she leave so early, इसका जो है ऑप्शन नंबर बी सही था। Next question, fill in the blanks with word of correct spelling, please give me a dash of paper, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पीस ऑफ पेपर, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है please give me a piece of paper, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा। Next next question, select word of same meaning of the underline word, तो आपको जो है इसमें जो अंडरलाइन वर्ड था उसका जो है आपको मीनिंग जो है यहाँ पे फिल करना था, ठीक है, सेम मीनिंग। तो बर्न्ट, ब्रूज्ड या स्केल्डेड या कट, ठीक है। Take care out not to get hurt with the steam from the kettle, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, बर्न्ट, बर्न्ट होता है जलना, ठीक है, ब्रूज्ड भी चोट लगना, ठीक है, स्केल्डेड, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसमें थोड़ा डाउट है बट मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। Which is the longest pause, तो लॉन्गेस्ट पाउज इंग्लिश में क्या होता है, वो होता है फुल स्टॉप, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है राइट आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirty two, fill in the blanks please dash your dog, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का जो आंसर हो जाएगा उसका भी मैं आपको कमेंट सेक्शन में इसका जो आंसर बताऊंगा, ठीक है। वैसे रेस्टोरेंट जो इसका हो सकता है, ठीक है। The teacher is popular dash his students, तो अमंग his students, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
Sorry thirty four, happiness find the correct opposite word in meaning, जो आपको जो है उल्टा मीनिंग जो है इस वर्ड का बताना था, तो इसका जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ग्रीफ, ठीक है, ग्रीफ जिसका जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, शोक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blank, fill in the appropriate determiner, the ring is made of gold, ठीक है, तो यहाँ पे कोई भी डिटर्मिनर जो है नहीं आएगा, तो यहाँ पे जो है ऑप्शन नंबर सी जो है राइट आंसर जो है आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, which of the following is the correct spelled word, यानी कि जो यहाँ पे सही स्पेलिंग है, ठीक है, आपको वो बतानी थी। तो पहले हैपन्ड, ठीक है, डबल एन ई डी था और दूसरे में था, ठीक है, तो जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो सही हो जाएगा, ठीक है, हैपन्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, identify the correct form of verb adverb to the to fill in the blank. I have told you, तो ट्वाइस होगा, many many times, one time या टू टाइम्स, तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ट्वाइस, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो था वो राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, she dash a new dress last week, तो सी बाउट, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, she bought a new dress last week, ठीक है। Next question, Neha said to Isha would you please open the window, in the above sentence Neha is, तो नेहा क्या कर रही है, आस्किंग ए क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछ रही है, गिव एन इंस्ट्रक्शन, कोई सुझाव दे रही है, ठीक है, ऑफरिंग एन एडवाइस या कोई एडवाइस दे रही है, या मेकिंग ए रिक्वेस्ट, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ये हो जाएगा option number D, making a request कर रही है ईशा को नेहा कि ओपन द विंडो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फोर्टी, तो इसमें जो है आपको ये क्वेश्चन को आप खुद कर सकते हैं, इसका जो आंसर हो जाएगा आप, ठीक है, मैं इसका आंसर बाद में बता दूंगा, थोड़ा टाइम लग, लगेगा इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का भी मैं आपको जो है नेक्स्ट कमेंट सेक्शन में जो है बता दूंगा। तो अब जो है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, select the correct word matching the prefix in, तो इनडिफरेंट यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। चूज द करेक्ट फ्रेज, ठीक है, करेक्ट फ्रेज में जो था आना था, तो can they go shopping with us, they are busy, I wish they dash with you now, can go आना था या आर गोइंग या कुड गो या वुड, तो इसमें जो था आंसर था वो था option number C, could go with you now, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है question number forty four, choose the correct word posthumous, ठीक है, पोस्टह्यूमस का मतलब होता है मरणोपरांत, ठीक है, यानी कि after death, option number D जो है इसका राइट आंसर था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, which of the following is a possessive noun, तो पोसेसिव नाउन कौन सा था इसमें, तो वो था ऑप्शन नंबर सी हीज, ठीक है, हीज जो था राइट आंसर था। Use correct adjective, Mohan is the dash boy in the class, तो इसमें जो था यहाँ पे बेस्ट आना था, ठीक है, Mohan is the best boy in the class, तो यहाँ पे नो ऑप्शन है कि ऑप्शन नंबर डी जो था वो करेक्ट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is correct proverb grammatically, तो वो थी God help those who help themselves, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो था इसका राइट आंसर था। Next question, I have dash sheep, तो यहाँ पे हो जाएगा आई हैव मैनी शीप, ठीक है।
Change into passive voice, never tell a lie, तो इसका जो let a lie never be told, do not tell a lie, a lie is not told, never tell a lie, तो उसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number A, let a lie never be told, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है correct spelling of the following, तो सीनियर यानी कि S E N I O R जो थी इसकी स्पेलिंग जो थी वो करेक्ट थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी जो था वो इसका ऑप्शन नंबर ए था। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, तो अब आपका जो है जीके सेक्शन चल पड़ा है। Himachal प्रदेश में जो है प्रथम रेडियो स्टेशन जो है किस स्थान पर स्थापित किया गया था? तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी शिमला। बसोदन दर्रा जो है किस जिले में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चंबा में, ठीक है। तो चंबा में तो जो बसोदन दर्रा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, Himachal प्रदेश की जो है सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए गोविंद सागर झील, सॉरी, तो इसका जो 78 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी राज्य के राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो वो है थर्टी फाइव ईयर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो था राइट आंसर था। Himachal प्रदेश में जो है पर्वतारोहण संस्थान कहाँ है? वो है मनाली में, कुल्लू, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो था वो करेक्ट आंसर था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूरी सिंह संग्रहालय किस जिले में स्थित है? वो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यास नदी का संस्कृत नाम यानी कि वैदिक नेम था क्या था? ठीक है, तो वो संस्कृत नाम क्या था? वो था पिपाशा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबा कांशीराम को जो है किस राम से जो है जाना जाता है? तो वो है पहाड़ी गांधी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, कौन सी मुक्केबाज जो है पहली विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में जो है छः स्वर्ण पदक जीतने वाली विश्व की पहली महिला खिलाड़ी बन गई है? वो है M C Mary Kom. Next question लिखा है, जामड़ू देवता की पूजा कहाँ होती है? वो होती है मलाना में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के अनुसार जो है भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा जो है की जा सकती है? मैंने फ्रेंड्स ये क्वेश्चन जो है मैंने टॉप फिफ्टी क्वेश्चन की जो है hp jbt के लिए जो है क्वेश्चन की सीरीज करवाई थी, तो उसमें जो था एक क्वेश्चन मैंने करवाया था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद तीन सौ बावन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीएम का पूरा नाम क्या है? वो है ऑटोमेटिक टेलर मशीन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र दिवस यानी कि यूनाइटेड नेशंस डे कब मनाया जाता है? तो वो है चौबीस अक्टूबर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा एट्टी एट का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो लवी मेला जो है किस महीने में होता है? एट्टी नाइन का जो राइट आंसर हो जाएगा option number C November month में, ठीक है। एशियन का स्थापना कब हुआ था? तो वो हुआ था नाइन्टी, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है, तो उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सतासठ में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला समझौता कब हुआ? वो था उन्नीस सौ बहत्तर में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर है। कैनबरा किस देश की राजधानी है? वो है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त संजय विद्युत परियोजना जो है किस जिले में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 93 का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए किन्नौर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Himachal की किस महिला ने मिसेज इंडिया ग्लोब 2018 का जो है ताज जीता? तो वो थी डॉक्टर वंदना, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। दिलीप ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? वो है क्रिकेट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूही मेला किस जिले में मनाया जाता है? तो 96 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी Shimla sorry Chamba. Next question, राज्य के किस स्थान पर जो है बूढ़ी दिवाली का जो है त्यौहार मनाया जाता है? तो है निर्मल, ठीक है, निर्मल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान यानी कि पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ है? तो वो है लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बड़ा बंगाल किस जिले में स्थित है? तो वो है कांगड़ा में, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो था इसका राइट आंसर था। Himachal प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री कौन है? तो वह है विपिन परमार, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको जो है हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मैं आपके लिए जो है मैथ का सेक्शन जो है उसकी वीडियो भी, भी लाने वाला हूँ थोड़ी देर बाद, बिल्कुल फुली सॉल्व करूँगा उसको, ठीक है। तो अभी ट्राई करूँगा जल्दी से जल्द वह वीडियो को पोस्ट कर सकूँ, ठीक है। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है मैथ का पूरा कंप्लीट जो है सेक्शन जो है उसका आंसर की जो देखने को मिले। धन्यवाद।